Gujarat और Himachal Pradesh की वोटिंग के बाद कांग्रेस और बीजेपी की ओर से दोनों ही राज्यों में अपनी सरकार बनाने के दावे किए जा रहे हैं। लेकिन सरकार किसकी बनेगी यह आठ दिसंबर को साफ होगा। लेकिन उससे पहले dblive और इलेक्ट लाइन ने दोनों ही राज्यों में चुनाव के बाद सर्वे किया, तो क्या हो सकते हैं चुनाव परिणाम, देखते हैं ये रिपोर्ट। Gujarat में दूसरे चरण की तिरानवे सीटों पर वोटिंग के बाद अब सबकी नजरें 8 दिसंबर को होने वाली मतगणना पर लगी हैं। Gujarat की सभी एक सौ बयासी और हिमाचल की अड़सठ सीटों पर 8 दिसंबर को सुबह 8 बजे से वोटों की गिनती शुरू होगी। लेकिन उससे पहले हम आपको बताते हैं कि क्या हो सकते हैं चुनाव परिणाम। सबसे पहले बात करते हैं Himachal Pradesh की। Himachal Pradesh में अड़सठ सीटें हैं, जिसमें से शिमला रीजन में 19, मंडी रीजन में 24 और कांगड़ा रीजन में 25 सीटें हैं। 2017 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी को 44 सीटों पर जीत मिली थी, जबकि कांग्रेस को 21 और अन्य को 3 सीटें मिली थी। लेकिन इस बारे में हमारे Exit poll में शिमला रीजन में बीजेपी को 2 से 6 सीटें मिल रही हैं, जबकि कांग्रेस को 11 से 15, आम आदमी पार्टी को 0 और अन्य के खाते में 1 से 3 सीटें जा सकती हैं। जबकि मंडी रीजन की 24 सीटों में से बीजेपी को 5 से 9, कांग्रेस को 13 से 17 और आम आदमी पार्टी को 0 और अन्य के खाते में 1 से 3 सीटें जा सकती हैं। और कांगड़ा की 25 सीटों में से बीजेपी को 7 से 11, कांग्रेस को 14 से 18, आम आदमी पार्टी को 0 और अन्य के खाते में भी 0 है। सीट मिलती दिख रही है। वोट शेयर की बात करें तो बीजेपी को उनतालीस, कांग्रेस को सैंतालीस, आपको 4 और अन्य को 10 प्रतिशत वोट मिल सकता है। जबकि सीटों के मामले में बीजेपी को 14 से 26, कांग्रेस को 38 से 50, आपको 0 और अन्य को 2 से 6 सीट मिल सकती हैं। बात Gujarat की करें तो Gujarat की एक सौ बयासी सीटों में से सौराष्ट्र की चौवन, दक्षिण Gujarat की 35, उत्तर Gujarat की 32 और मध्य Gujarat की इकसठ सीटों में से किसके खाते में जा रही हैं कितनी सीटें। रीजन वाइज अगर बात की जाए तो सौराष्ट्र और कच्छ की चौवन सीटों में से बीजेपी को 28 से 32, कांग्रेस को 18 से 22, आपको 2 से 3 और अन्य को 2 सीटें मिल सकती हैं। दक्षिण Gujarat की 35 सीटों में से बीजेपी को 19 से 23, कांग्रेस को 9 से 13, आपको 1 से 3 और अन्य के खाते में 2 सीटें जा सकती हैं। जबकि उत्तर Gujarat की 32 सीटों में बीजेपी को 14 से 18, कांग्रेस को 12 से 16, आपको 2 से 0 और अन्य को भी 2 सीटें मिल सकती हैं। जबकि मध्य Gujarat में इकसठ सीटें हैं और इन इकसठ सीटों में से बीजेपी को 34 से 38, कांग्रेस को 19 से 23 और आम आदमी पार्टी को 2 से 4 और अन्य के खाते में 2 सीटें जा सकती हैं। वोट शेयर की बात करें तो बीजेपी को 45 प्रतिशत, कांग्रेस को 38 प्रतिशत, आपको 11 प्रतिशत और अन्य के हिस्से में 6 प्रतिशत वोट जाता दिख रहा है। जबकि सीटों के मामले में बीजेपी को पिचानवे में से 111, कांग्रेस को अट्ठावन से चौहत्तर, आपको 5 से 13 और अन्य को 8 सीटें मिल सकती हैं। यानी Gujarat में 27 साल का बीजेपी का राज और Himachal Pradesh में रिवाज बरकरार रहेगा। एक राज्य में बीजेपी और एक में कांग्रेस की सरकार बनती दिख रही है, लेकिन ये सिर्फ अनुमान है। सही तस्वीर क्या होगी ये 8 दिसंबर को साफ होगा। DB live ki report.